Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक translation को अंग्रेजी में अनुवाद करने का अभ्यास करेंगे। यह translation class 10th English excellent guide से ली गई है। तो इसके एक एक वाक्य को हम अंग्रेजी में अनुवाद करने का अभ्यास करेंगे। एक्सरसाइज नंबर 1 मैं करवा चुका हूँ, आपको इसी चैनल पर एक प्लेलिस्ट में एक्सरसाइज मिल जाएगी। तो चलिए पहला सेंटेंस देखते हैं। किसी मनुष्य के दो बेटे थे। तो देखिए, किसी मनुष्य के दो बेटे थे यानी कि कोई मनुष्य दो बेटे रखता था। ऐसे में रखता था, रखती थी या रखते थे या पास था, पास थी, पास थे का भाव आता है। जैसे मेरे पास एक काला पेन था तो I had a black pen, ये उसी तरह से बनेगा। किसी मनुष्य यानी कि अ मैन हैड, हैड मतलब रखता था, दो बेटे, two sons, a man had two sons, full stop. इसके बाद नेक्स्ट, एक दिन उनके पिता ने उन्हें पास बुलाया। तो इसमें बहुत सारे सेंटेंसेस हैं, हम एक एक सेंटेंस को अंग्रेजी में अनुवाद करेंगे। इतना पहले यह है पास्ट इंडेफिनिट। एक दिन यानी कि वन डे, उनके पिता, अब दो बेटे हैं इनके पिता, तो इनके लिए प्रोनाउन दे आएगा और दे का संबंध कारक उनके की अंग्रेजी देयर, उनके पिता यानी कि देयर फादर। अब पास्ट इंडेफिनिट है, क्रिया की सेकंड फॉर्म बुलाना कॉल मीन्स होता है सेकंड फॉर्म कॉल्ड, कॉल्ड उन्हें यानी कि देम, पास बुलाया कॉल्ड देम, पास यानी कि अपने पास बुलाया कॉल्ड देम टू हिम। इसके बाद देखिए, और उनसे कहा, और यानी कि एंड। अब देखिए ये है पास्ट इंडेफिनिट, कहना से मीन्स होता है, से की सेकंड फॉर्म आएगी सैड, सैड टू उनसे की them, comma inverted comma start, मैं अब बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ। अब देखिए इसमें करता है मैं आई चुका हूँ यानी कि यह है present perfect tense, I have, बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ तो ग्रोन वेरी ओल्ड, यह है बहुत बूढ़ा हो चुका हूँ। और अब यानी कि नाउ, फुल स्टॉप।
इसके बाद आगे है, मेरे शरीर में शक्ति नहीं है, यानी कि मैं अपने शरीर में शक्ति नहीं रखता हूँ। तो आई हैव शक्ति नहीं है। हैज़ हैव वाले जो वाक्य होते हैं, इसके बाद जो ऑब्जेक्ट आएगा उसके साथ नो लगेगा, नो स्ट्रेंथ। देखिए ये है एक नाउन। नाउन की विशेषता जो है एडजेक्टिव बताते हैं तो नो लगेगा, नॉट नहीं लगता है। आई हैव नो स्ट्रेंथ, मेरे शरीर में यानी कि in my body, full stop. इसके बाद आगे देखते हैं, मैं चाहता हूँ कि मेरे मरने के बाद तुम दोनों एक साथ रहो और एक दूसरे की सदैव सहायता करो। अब देखिए, मैं चाहता हूँ यानी कि आई चाहता हूँ, वांट, आई वांट की यानी कि दैट, मेरे मरने के बाद तुम दोनों एक साथ रहो, तुम दोनों एक साथ रहो, इसकी, इसको अनुवाद करेंगे तुम दोनों यानी कि बोथ ऑफ यू। अब क्रिया है देखिए, तुम दोनों एक साथ रहो, रहना लिव, लिव एक साथ टुगेदर। इसके बाद देखिए मेरे मरने के बाद, बाद यानी कि आफ्टर माय डेथ। इसके बाद देखिए और एंड एक दूसरे की सदैव सहायता करो, सदैव यानी कि ऑलवेज, सहायता करना हेल्प, एक दूसरे की each other, full stop, inverted comma close. अब देखिए एक दूसरे की स्पेलिंग ईच अदर भी होती है, दो, दो लोगों के लिए एक दूसरे की, और दो से अधिक के लिए एक दूसरे की स्पेलिंग होती है वन एन अदर, दो से अधिक लोग। यहाँ पर एक उस मनुष्य के कितने बेटे थे? दो बेटे थे, इसलिए दो के लिए एक दूसरे की स्पेलिंग आई है ईच अदर। तो इस तरीके से ये translation होती है कंप्लीट। अगर आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, चैनल पर यदि आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।